आज मैं आप लोग बता हुआ कि आप लोग कैसे ओनलाइन अर्निंग कर सकते हैं Amazon Alexa skills के थूँ Hi guys, मेरा नाम है क्रिपेश आडवानी और इसते पहले कि मैं आज का ये topic शुरू करूँ मेरा सभी subscribers से एक बहुत ही important question है वो question ये है कि मैं इस channel को rename करने की सोच रहा हूँ Now, channel का content वही रहेगा जैसा अभी तक चलता रहा है सब वैसा ही रहेगा बस नाम मैं इसका change करने की सोच रहा हूँ So, अभी ad present है क्रिपेश आडवानी मैं सोच रहा हूँ मैं इसको rename कर दूँ आडवानी जी Now, ये जो नाम है short name रहेगा So, I think की short name will be much cooler and थोड़ा brandable भी रहेगा ये तो जो भी आप लोग के opinions है यहाँ पर मैं पोल दे दूँगा आप उस में को पोल में बताएगे कि अभी ad present वाला नाम जादा अच्छा है यह rename करके जो मैं आडवानी जी रखने वाला हूँ वो जादा बेटर रहेगा So, अब हम लोग start करते हैं कि आज का वीडियो टॉपिक के बारे में So, आज का जो वीडियो टॉपिक है वो Alexa skills को ले करके So, अभी recently Amazon ने एक नया developer program introduce किया है Developer rewards program introduce किया है उसमें ऐसा है कि वो लोग Alexa skill developers को pay करेंगे Based upon their downloads और कितने उनके skill के reach हो रहे है उसके according Amazon Alexa वाले Amazon वाले Alexa developers को pay करेंगे साथ ही साथ वो लोग आपको लोग को Amazon web server के free credits भी देंगे So, that's another good point अब T-shirt से वो लोग थोड़ा बढ़के आ रहे हैं जो पहला important point है वो यह है कि आप Indian resident होने चाहिए आपका जो residence होना चाहिए वो India का होना चाहिए यह program सिफ Indians के लिए है तो पहला point है Second point है जो इसकी payment रहेगी वो vary करेगी मतलब ऐसा कुछ नहीं है इसमें AdSense वाला कोई system नहीं आड्स नहीं ड़लेंगे यह Amazon handpick करेगा कि उसको conscious skills के लिए सामने अले developer को pay करना है तो इसकी जो payment रहेगी वो काफी vary करेगी वो $100 भी हो सकती है वो $1,000 भी हो सकती है वो $10,000 भी हो सकती है पर month So काफी vary करेगी है Third important point है कि यह जो program है यह सिर्फ selected categories के लिए ही valid है at present तो मैं नीचे एक link में description दे दूँगा आप लोग वो website जाके देख लिए वहाँ पर पूरा उन्होंने detail में दिया कि कौन-कौन सी category इसके लिए available रहेगा तो skill बनाने से पहले वो ज़रूर देख लिए कि आपके skill उस category में आ रही है कि नहीं आ रही है और यह जो चीज है यह Amazon handpick करेगा handpick करेगा मतलब आप इसके apply नहीं कर सकते आपके skill जब आप डालोगे जब उस पे users आना start हो जाएंगे जब उसके downloads बढ़ जाएंगे जब user interaction बढ़ जाएगा उस Amazon Alexa skill के लिए तब यह जो चीज है Amazon notice करेगा and then वो आपको reach करेगा कि आपकी skills लोग use कर रहे है and हम आपको इसके लिए इतने payment देने को तयार है अब यह जो concept है foreign में भी introduced हुआ है और इसका जो foreign में response रहा है वो काफी mixed bag रहा है mixed bag in the sense कि किसी-किसी लोगों को सिफ $100 मिले बल्कि कोई-कोई ऐसे भी लोग है जोने $10,000 तक पर मंत मिला है तो it's a mixed bag and दीरे-दीरे लोगों की यह भी complaint थी कि पहले उन्होंने ज्यादा दिया and दीरे-दीरे वो amount कम होती गई and अब वो एक negligible amount है उन developers के लिए so यह जो चीज है इसका total control Amazon के हाथ में अभी एक अच्छी opportunity में को लग रही है and I think कि अभी Amazon भी यहां पर अच्छी payment देगा ताकि वो नई developers को attract कर पाए Alexa platform के लिए तो आप लोगों करना क्या है आप लोगों को Amazon Alexa के लिए skill बनानी है जो voice-based assistant है उसके लिए skill बनानी है तो यह आप लोगों सीखना पड़ेगा अराउंड एक महीने का आप लोगो टाइम लगेगा इसको अच्छा से master करने के लिए और अगला एक महीना लगेगा आप लोगों को एक skill को develop करके market में डालने के लिए तो यह चीज़े आप लोगों करनी पड़ेगी और what I recommend is कि आप इसको एक part-time job की तरह ले सकते हैं या आपके part-time earning भी करवा सकता है तो अभी आड प्रेसेंट तो इसकी opportunity में को देख रही है इंडिया में और यह बात ज़रूर राद में रखना है कि यह सिफ limited time offer है तो ऐसा नहीं है कि यह lifetime रहेगा हो सकता है दो-तीन महीने रहे हो सकता है एक-दो साल रहे तो जब तक यह एक limited time offer है Amazon के तरफ से तो आज के इस वीडियो के लिए बस इतरह ही अगर आपको खुछ value में लिए हो तो thumbs up देजिएगा मुझे नीचे comments में बताइएगा कि यह वीडियो आप लोगो कैसा लगा है और मुझे कौन सा नाम रखना चाहिए अपने इस चैनल के लिए so that will be all for this one मैं आप लोगो से मिलूंगा अगले वीडियो में so until next time goodbye and keep learning